दोश्तों इसकी एक फिर्म एक 180 किलो मेटर स्ट्राइक रेंज वाली मिसायल के साथ सामने आई है मेकन इडिया को एक बड़ा पूश्ट देते होए एक इंडियन फिर्म जे ऐसार डानमिक्स ने एक इंडिनियस एक 180 किलोमेटर स्ट्राइक रेंज एर टू ग्राउंड मिसाइल खगन तक ओन गोइंग डिफेंस एक्सपोर 2020 में पेश की है AI से बात करते हुए J.S.R. डाइनमिक्स के मेंटजिंग डिरेक्टर एर मार्शल एस बी दियो ने कहा कि खगन तक मिसाइल एक गाइड वैपन है एक एकसिलेंट एरो डाइनमिक परफार्मेंस के साथ इसके फ्रेंट पर एक सीकर लगा हुआ है जिसमें आर्टिफिचल इंटेलिजन्स लगाई गई है टार्गेट्स का पता लगाने के लिए ये मिसाइल एक एर लाइड वैपन है जिसकी एंज 180 किलोमीटर है उनका कहना है कि पहले हमें ये ऐसे एकवेविमेंट बाहर की कमपनियों से खरीने पड़ते थे लेकिन देश को अपने खुद के एक इंडियनियन्स डिफेंस आइटर की जूरुत थी गवर्मेंट को इसकी प्रसीजन वैपनस का बहुत बड़ा मार्किट है और बाहर की कुछ कंट्रीस इंडिया को ये वैपनस ऑफर तो कर रही हैं लेकिन वो सिर्फ पलिटिकल कमपोल्आज़न के तोर पर आफर कर रही हैं ये कंट्रीस हमें ये वैपनस सस्ते तो बेश देंगी लेकिन वो वैप रिक्वाइड क्वालिटी के नहीं होंगे और वहीं दूसरी तरफ इंडिया के पास सस्ती लेबर है और स्मार्ट लेबर है इंडियन्स को सौफ्ट वेर नैचरली आता है लेकिन सिर्फ इंजिनरिंग ही थी जिसमें हम पीशे चल रहे थे लेकिन हम अपनी इन रिसोर्स को साथ मिलाकर हम गलोबली कम्पीट कर सकते हैं इसके साथ ही उन्होंने कहा कि अगर इंडियन मेड जेट इंजिन्स अवेलिबल होते हैं तो वो इन इंजिन्स को अपनी मिसाल्स में इस्तिमार कर पाएंगे इसके साथ ही डियाडियो ने कहा है कि उसका एंटी सैटलाइट वेपन सिस्टम अब फर्दर लिम्टेड परड़क्शन के लिए तयार है कि इंडिया की स्टेट ओन डिफेंस सर्च और डिवेल्मेंट और्गिनेशन डियाडियो के अफीचर्स ने कहा है कि एंटी सैटलाइट वैपन सिस्टम जिसे कि इंडिया ने मार्च 2019 को डिवेल्प को टेस्ट किया था अब फर्दर लिम्टेड परडिक्शन के लिए तयार है उनका कहना है कि इसकी फर्दर परडिक्शन के लिए डिसीजन इंडियन गुर्मेंट को लेना है और उन्हें गुर्मेंट केस डिसीजन का इंतजार है इंडिया ने एंटी सैटलाइट वैपन की डिमस्टरेशन मिशन शक्ती के हिस्से के तोर पर की थी जिसे कि एक इंडिय सैटलाइट को शूट डाउन करने के लिए इस्तिमाल किया गया था दियाडियो दोरा प्रवाइड किये गए डेटा के मताबिक 18.87 टन की ये थ्री स्टेज इंटरसेप्टर मिसाइल टू स्टेज सॉलिड प्रपॉल्शन रॉकेट मोटर्स को मिचर करती है जिसमें फ्लेक्सिबल नोजल्स लगे हुए हैं इसका एक स्केल्ड मॉडल डिफेंस एक्सपोर 2020 में दिखाया गया था इस मिसाइल की पहली स्टेज जो की 13.164 मीटर लंबी है और 1.4 मीटर डायमीटर में है इस मिसाइल को एक designated altitude पर ले जाती है ये स्टेज 74.8 सेकंट तक जलती है इसके बाद इसकी सैकंड स्टेट जलने लग जाती है जो की इसे 20.8 टन का तरस्ट प्रवाइड करती है और जो की ये स्टेज 37.7 सेकंड तक चलती है इसके साथ ये खबर आई है कि इंडिया एक 200 किलोमेटर रेंज बारी टेक्टिकल बलिस्टिक मिसाइल भी डिवेल्प कर रहा है इंडिया एक नए टेक्टिकल बलिस्टिक मिसाइल के उपर काम कर जो कि 200 किलोमीटर दूर तक टारगेट्स को स्ट्राइक कर सकती है दो टॉप गुर्मेंट ओफिशर्स ने थरस्टे को ये जानकरी दी ये सर्फिस टू सर्फिस मिसायल जिसे की डिफेंस सर्च एंड डिवेल्मेंट और्गनेजेशन डियाडियो डिवेलप कर रहा है इसका नाम प्रनाश रखा गया है डिफेंस एक्सपोर 2020 पर हिंडुस्तान टाइम्स को डियाडियो के ओफिशर्स ने इसके बारे जानकरी दी उनका कहना है कि इस नए वेपन्स के ओरेजन प्रहार मिसायल सिस्टम के उपर बेस्ट है जो कि डियाडियो ने डिवेलप की थी परहार की मैकसिमम रेंज 150 किलो मीटर थी लेकिन आरमी को इससे ज़्यादा लंबी रेंज वाली मिसायल सिस्टम की जरूरत थी जिसके कारण प्रनाश मिसायल को डिवेलप किया गया है प्रनाश मिसायल की कनफिगरेशन को फ्रीज कर दिया गया है और इसके डिवेलमेंटल ट्रैल्स 2021 के एंड तक शुरू हो जाएंगे इसके अगले दो सालों में हम इस मिसायल को आरमी को यूजर ट्रैल्स के लिए पेश कर देंगे आरमी को दो सु किलोमेटर रेंज वाली मिसायल की ज़रूँरत है नौन न्यूकलिय प्रनाश मिसायल को एक सिंगल स्टेज सौलिड प्रोपेलینट इंजन प्रोपेल करेगा DRDO की शौर्ट रेंज पित्वी सीरीज मिसाइल्स 150 से लेकर 350 किलो मेटर तक की रेंज वाली है और ये सबी मिसाइल्स नुकलिर केमेंबल हैं और ये मिसाइल्स एक लिक्विड प्रोपैलन्ट इंजिन के साथ पावर्ड हैं लेकिन लिक्विड इंजिन की एक कुछ लिमिटेशन होती है सौलिर प्रोपैलन्ट वाली मिसाइल्स रेडि टो यूज होती है लेकिन लिक्विड प्रोपैलन्ट इंजिन्स कॉप्लिकेटड होते हैं और लिक्वर प्रोपैनेट मिक्सचर को इन मिसाइल्स में लॉंच से पहले डालना पड़ता है इसके साथ ही डियाडी को कहना है कि डिवेल्प हो जाने के बाद प्रवनाश मिसाइल को फ्रेंडली फॉरंड कंटेस्ट को एक्सपोर्ट पी किया जा सकेगा और ये अपनी रेंज कैटेगरी में दुनिया की सबसे सस्ती मिसाइल होगी और ये मिसाइल टेकनालोजी कंट्रोल रेजम ट्रेटी को भी वाइलेट नहीं करेगी क्योंकि उस ट्रेटी में 300 किलोमेटर से ज्यादा की मिसाइल्स का एक्सपोर्ट वरजित है लेकिन ये मिसाइल 200 किलोमेटर रेंज वाली मिसाइल होने के कारण इसे बेचा जा सकेगा तो दोस्तों इसके साथ ही डिफेंस एक्सपो पर एक और एंटी टैग गाइड मिसाइल को भी दिखाया गया था जिसे की BDL ने डिवैल्प किया है इस मिसाइल का नाम अमोग 3 मिसाइल है इडिया की भाद डाइनमिक से इम्टेड ने एक नए मॉडल को शोकेस किया है जो की एक नए थर्ड जेनरेशन एंट इटैग गाइड मिसाइल का है यह मॉडल डिफेंस एक्सपोर 2020 डिफेंस एक्सविजन पर दिखाया गया है इस मिसाइल का नाम अमोग 3 मिसाइल रखा गया है यह एक नए मैन पोर्टेबल फाइर एंड फर्गेट मिसाइल है इसमें एक कंवेशनल सिलेंडरिकल बॉड़ी है जिसमें आठ मिड बॉड़ी फोल्डिबल फिंस लगे हुए है और इसमें चार रिलेटिवली बड़े एफ्ट फिंस लगे हुए है फ्लाइट स्टेबिलाइजेशन के लिए अगर कंपेलिटिवली बात करें तो मोग 3 में एक बहुत सिंपल कंफिगरेशन है जिसमें BDR दोवारा डिवेल्ब किये गए स्मोक अलैसिक नेचर फ्री ड्यूल थ्रस्ट सॉलिड रॉकेट मोटर को लगाया गया है जिसमें थ्रस्ट वैक्टर कंट्रोल और एक ड्यूल मोड इंफ्रारेड इमेजिंग इंफ्रारेड और एलेट्र अप्टिकल सीकर सेंब्री लगी है टर्मिनल होमिंग के लिए ये मिसाइल लॉक अन बिफोर लॉंच मोड में फायर की जाती है और ये अपने टार्गेट्स को टॉप या डिरेक्ट अटैक मोड में टार्गेट कर सकती है अमोग 3 अन्टि टैक गार्ड मिसाइल में एक अन्टि आर्मर टैंडम वारहेड लगा होता है जो कि 650 मिली मीटर बियॉंड एक्सपलोजिव रेक्टिव आर्मर को पेनेट्रेट कर सकती है जानि कि ये 650 मिली मीटर चोड़े आर्मर को भी बेच सकती है इसके वारहेड की वेट क्लास को भी बताया नहीं गया है अमोग 3 को डिफेंस एक्सपो पर दिखाया गया है और इसकी स्टेट अपरेशनल रेंज 200 से लेकर 2500 मीटर तक है और इसका वजन 18 किलोग्राम तक होगा बीडियल का कहना है कि इसके परड़क्शन मॉडल को और जड़ा हलका बनाया जाएगा और कमपनी चाहती है कि इस मिसाइल का वजन 15 से 16 किलोग्राम तक ही रहे कमपनी ने इसके बाकी स्पैसिफकेशन को बताने के लिए मना कर दिया और इसके साथ ही उन्होंने इस मिसाइल की एंगेजमेंट स्पीड को भी नहीं बताया है अमोग 3 मिसाइल के कमप्लीट मिसाइल सिस्टम में एक ट्राइपोड एक कमांड लाँज उनिट आती है और इसके साथ ही इसमें एक रमोट ऑपरेशनल के विल्टी भी है जानी कि इस मिसाइल को कहीं भी ऑपरेट किया जा सकता है BDL का कहना है कि ये मिसाइल अभी डिवैल्मेंट में है और हमने इसके डिजाइन को फ्रीज कर दिया है और हम इसे दो सालों में डिवैल्प कर देंगे तो दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना है इंडिया ने एक नए डिमेस्टिकली डिवैल्पड एंटी शिप मिसाइल को रिवील किया है ये मिसाइल नेवर हेलिकॉप्टर्स और वर्शिप्स के लिए डिवैल्प की जा रही है इंडियन नेवी अपने फ्रिगेट्स और डिस्ट्रॉयर्स के उपर शॉर्ट रेंज एंटी शिप मिसाइल्स डिपलॉई करती है लेकिन लंबी दूरी के टार्गेट्स के लिए उसने अपनी सबी शिप्स को इंडियर्शियन ब्रमों सुपरसोनी क्रूस मिसाइल के साथ एक्विप किया है इंडिया की डिफेंस सर्च और डिवेल्मेंट और्गेट्स को हिट कर सकती है ये मिसाइल एक सॉलिड रॉकेट मोटर परपरिशन मिसाइल होगी और इसे एक टरमिनल आई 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 आर सीकर्ट गाइड करेगा और ये 0.8 मेक की रफ़तार से अपने टारगेट्स को हिट कर सकेगी ये मिसाइल एक सबसॉनिक स्पीड वाली मिसाइल होगी डिया डियो कहना है कि उसने ये मिसाइल अपने सी सी किंग हेलिकॉप्टर के लिए डिवेल्प की है जिसे की गुदावरी और भ्रमोत और भ्रमपुत्र किलास वार्शिप से अपरेट किया जाएगा इंडियन नेवी अपने दशकों पुराने मल्टी रोल नेवल सी किंग हेलिकॉप्टर को अमेरिकन MH-60R मल्टी रोल हेलिकॉप्टर के साथ रिप्लेस करना चाहती है नेवल चीफ एड्मिरर कर्मबिर सिंग ने कहा है कि यूएस गर्वर्मेंट के साथ जल्दी एक डिल साइन कर ली जाएगी इंडियन नेवी अभी ब्रमोस मिसाल को यूज करती है उसके साथ ही रेशन मेड के अच-35 और 3M कलब एंटीशिप मिसाल वेरियंट को अपनी वार्शिप्स के लिए यूज करती है नेवी ने इसके साथ ही अमेरिकन मेड हार्पून एंटीशिप मिसाल का भी ओर्ड दिया है अपने जर्मन HW कलास सम्बरीन्स और बोईंग P-8I एकरफ्ट के लिए ऐसा लग रहा है कि इंडियन नेवी अगले 5 सालों में 1000 एंटीशिप मिसाल करी देगी जिसके कीमत 1 बिलियन डॉलर साएगी अपनी डेली कलास डिस्ट्रॉयर्स, कोरा कलास मिसाल, कॉरवेट्स और दूसरी बड़ी वार्शिप्स को एक्विप करने के लिए दूसरा में इंडियन डिफेंस मिनिस्ट्री ने अपना पहला एंटीशिप मिसाल का 10 डॉलर जारी किया था जिसकी कीमत 1 बिलियन डॉलर थी इसने गलोबल मैनिफेक्चर से तकरीबन 270 कॉमबेट 40 प्रैक्टिस 10 ट्रेनिंग 6 डमी और 4 कट सेक्शन मीडियम रेंज हैटिशिप मिसाल को सप्लाइ करने के लिए इंटरस्ट इनवाइट किया था तो दोस्तो आज किस वीडियो में अतना ही प्लीस लाइक शेर एंड सब्सक्राइब अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जू लाइक और शेर करें थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो जैहन्दवन दिमात्रों